हेलो एवरीवन, तो आज हम बात करने वाले हैं कि हमारा जो trading कम्युनिटी है वो काफ़ी बड़ा है। यहाँ पे बहुत अच्छी अच्छी आपको अपॉर्चुनिटी देखने को मिल जाएगी। trading कम्युनिटी कहाँ से जुड़ा रहता है? स्टॉक मार्केट से। स्टॉक मार्केट एक ऐसा सोर्स है जहाँ पे आप छोटा कैपिटल लगाकर भी बड़ा कैपिटल आप बना सकते हो। लेकिन ऐसा करने के लिए आपको क्या करना होगा, कुछ रूल एंड रेगुलेशन को फॉलो करना होगा। उन्हीं रूल एंड रेगुलेशन में सबसे पहला और सबसे इंपॉर्टेंट रूल है कि आपके पास trading setup होना चाहिए। trading setup क्यों जरूरी है? क्योंकि trading setup से आपका रिस्क रिवार्ड मेंटेन होगा, trading setup से आप ओवर trading से दूर हो जाओगे और आपका डिसिप्लिन मेंटेन होना शुरू हो जाएगा और सबसे बड़ी बात, प्रॉफिट बनने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएंगे। trading setup से और क्या हमें बेनिफिट मिलता है? देखिए क्या होता है, जब मार्केट ऊपर जा रहा होता है तो हमें बार बार ये सोचना पड़ता है कि अब क्या करें, मार्केट में बाय करें या फिर ये रेजिस्टेंस लेकर गिरने वाला है सेल करें, बाय करें, सेल करें। जब मार्केट गिरेगा तो फिर भी वैसा ही लगता रहेगा कि हमें बाय करें या फिर सेल करें। या फिर दूसरी बात अगर हम समझें कि मार्केट बहुत ऊपर आ चुका है, अब तो मुझे सेल कर लेना चाहिए, मार्केट बहुत नीचे आ चुका है, अब तो मुझे बाय कर लेना चाहिए। जब इस प्रकार की थिंकिंग बनाकर हम trade करेंगे तो इस बात से क्लियर होता है कि हमारे पास trading setup नहीं है। trading setup क्या होता है? जब हमें मार्केट को बार बार समझना ना पड़े, केवल हम मार्केट को देखें और जब हमारे पॉइंट क्लियर हो जाएं कि ये हो चुका है, ये हो चुका है और ये होने वाला है और ये भी हो चुका है, तो ये तीन पॉइंट मेरे लिए क्लियर हो गए, अब मुझे बाय करना है। अगर मार्केट के अंदर ये है और ये पॉइंट भी है और ये पॉइंट पे ये पॉइंट भी है तो मुझे सेल करना है। अब मुझे क्या करना है, टारगेट कहाँ पे रखना है और एसएल कहाँ पे रखना है, बस इतना ही देखना है। अगर ऐसा है तब आपके पास trading setup है। लेकिन बार बार आपको सोचना पड़े कि मुझे बाय कहाँ पे करूँ, सेल कहाँ पे करूँ, अब मार्केट के अंदर क्या होने वाला है, मेरा लॉस जाने वाला है, मेरा एसएल कटने वाला है, तो समझ लेना कि कहीं ना कहीं हमारे पास trading setup नहीं है। क्योंकि trading setup होगा तब आपको पता होगा कि आपका टारगेट यहाँ पे है, एसएल यहाँ पे है, अब मार्केट में अपना trading setup कंप्लीट हो चुका है, तो अब मार्केट में चाहे रेड कैंडल बने चाहे ग्रीन कैंडल मिले मिले मुझे कोई मतलब नहीं है, मेरा trading setup कंप्लीट हुआ था तभी जाकर मैंने trade बनाया, मैंने बाय किया, मैंने सेल किया, अब टारगेट मिलेगा या एसएल मिलेगा तभी जाकर मैं अपनी पोजीशन को काटने वाला हूँ। जब ऐसा अपना थिंकिंग बनेगा, ऐसे हम रूल बना लेंगे कि मुझे बाय कब करना है, सेल कब करना है, तब आप समझ लेना कि आपके पास trading setup है। trading setup में क्या होता है, आपको केवल देखना पड़े, बार बार मार्केट को समझना ना पड़े। ऐसा नहीं कि कभी नहीं समझना पड़ेगा, एक बार आपको मार्केट को डेफिनेटली समझना पड़ेगा, जिसमें डिकोड करना होगा कि मुझे कब और कैसे करना है। जैसे शुरुआत में आपका trading setup बहुत छोटा हो सकता है और समय आते आते जितना आप सुधार करते जाओगे trading setup बड़ा होता जाएगा, लेकिन आपके लिए वो ईजी रहेगा। जैसे सबसे छोटा सेटअप अगर हम बात करें कि मान लेते हैं फोर्टी एट थाउजेंड का जब ब्रेकआउट होगा तो मैं बाय करने वाला हूँ, लेकिन ऐसे नहीं होता कि फोर्टी एट थाउजेंड का ब्रेकआउट हो गया उसके बाद मैं बाय कर लूँगा तो ये सेटअप बन गया। हो सकता है सेटअप, लेकिन उसमें कुछ बातें और आप ऐड कर सकते हो। क्या ऐड कर सकते हो कि मेरा तीन मिनट का कैंडल अगर क्लोज हो जाएगा तब मैं बाय करूँगा, मेरा पाँच मिनट का कैंडल क्लोज हो जाएगा तब बाय करूँगा, मेरा पंद्रह मिनट का कैंडल क्लोज हो जाएगा तब जाकर मैं बाय करूँगा। तो ऐसे क्या होगा, आपकी कुछ रूल होंगे कि मार्केट के अंदर आपका जैसे trading setup है सपोर्ट रेजिस्टेंस के ऊपर, ठीक है, आपने कोई trading setup बना रखा है सपोर्ट रेजिस्टेंस के ऊपर, सपोर्ट रेजिस्टेंस के ऊपर आपने कैसा trading setup बना रहा है कि एक, एक कि मैं अपने सपोर्ट रेजिस्टेंस को फाइंड आउट करूंगा। जैसे मान लेते हैं कि आपने 48,000 के एक लेवल को फाइंड आउट किया कि ये हमारा एक रेजिस्टेंस है। रेजिस्टेंस के ऊपर अगर 5 मिनट का कैंडल क्लोज करता है तो मैं बाय करने वाला हूँ। तो जब भी मार्केट ऐसा करेगा तो फिर आपको देखना है कि कब ये करने वाला है। ऐसा नहीं कि बाद में आपको कुछ सोचना है कि अब ये क्या करेगा, मुझे समझना पड़ेगा मार्केट को। नहीं, आपका trading setup कंप्लीट हो चुका है, मार्केट ने ब्रेकआउट किया, 5 मिनट का कैंडल क्लोज किया, तो आपका तुरंत मार्केट के अंदर ट्रेड बनेगा। वहां पे आपका 200 पॉइंट का टारगेट हो जाएगा और 100 पॉइंट का आपका एसएल हो जाएगा, 1/2 आपका रिस्क रिवार्ड हो जाएगा। तो ऐसे करके आप अपनी सिचुएशन को मेंटेन करोगे। तो आप क्या करोगे, जब तक ऐसा नहीं होगा आप ट्रेड नहीं करोगे तो ओवर trading से दूर हो जाओगे, रिस्क रिवार्ड मेंटेन आपका ऑटोमेटिक हो जाएगा, डिसिप्लिन आपका ऑटोमेटिक आ जाएगा। तो ये बातें trading setup से जुड़ी रहती है। तो हमें trading setup बनाना जरूरी है ताकि मार्केट को बार बार ना समझना पड़े। अब ऐसा नहीं कि ये सेटअप हर बार काम करेगा, हो सकता है कभी लॉस भी होगा तो आप लॉस लेके निकल जाओगे, हो सकता है आपका प्रॉफिट बनेगा तो आपका बहुत अच्छा प्रॉफिट भी बनना शुरू हो जाएगा। अब मैं अपने सेटअप के भी बारे में बात करता हूँ कि मेरा जो सेटअप है उसका रूट वैल्यू मैं आपको बार बार बोलता हूँ कि मेरा एसएल हंटिंग रहेगा। लेकिन एसएल हंटिंग ऐसे नहीं कि वो काम कैसे करेगा, वो तो हमें समझना है ना। जैसे आपका साइड में हम रखते हैं कि आपका जो trading setup था वो किसके ऊपर था, सपोर्ट रेजिस्टेंस के ऊपर, ठीक है। मेरा जो trading setup है वो है एसएल हंटिंग के ऊपर। लेकिन इसमें भी आपने कुछ रूल बना रखे थे, जैसे कैंडल क्लोज होगा या फिर आपने कोई इंडिकेटर लगा रखा होगा, ऐसे कुछ आपने रूल बना रखे होंगे। वैसा ही मेरे आगे के लिए रूल बनते हैं कि जब कुछ पॉइंट होते हैं उसके बाद मुझे पता चल जाता है कि यहाँ पर बायर बैठे होंगे, यहाँ पर सेलर बैठे होंगे, उनके एसएल खाने के लिए फिर मैं क्या करता हूँ, मार्केट के अंदर बाय या सेल करता हूँ। वो मैं कैसे समझता हूँ, अगर हम चार्ट के अंदर बात करें, क्योंकि कैंडल को मैं ज़्यादा फॉलो नहीं करूँगा क्योंकि मैं हमें चार्ट के अंदर देखना हो, जो स्टिक होते हैं, जो बार बार चेंज ना हो जाए, चाहे कैंडल रेड बने चाहे ग्रीन बने, मुझे चेंज ना करना पड़े, ऐसे रूल मैंने बना रखे हैं, ऐसी बातों को मैं ध्यान रखता हूँ। मैं सबसे पहले ध्यान ये रखता हूँ कि साइकोलॉजी कैसा बना हुआ है। ये एक थोड़ा सा वोलाटाइल सिचुएशन होता है कि साइकोलॉजी को समझना। तो वो आप नॉर्मली क्या होता है कि जब धीरे धीरे आप मार्केट में काम करते रहोगे काम करते रहोगे तो आपको साइकोलॉजी भी समझ में आना शुरू हो जाएगा। लेकिन जब ऐसे हंटिंग का जब शुरुआत में मैंने काम करना शुरू किया था तो मैंने क्या समझा था कि जब भी इस प्रकार के पॉइंट होते हैं, जैसे ये हो गया अड़तालीस पाँच सौ हो गया या फिर अपना फोर्टी एट थाउजेंड हो गया, और अभी तो जैसे क्या हो चुके हैं एक दो नंबर और, और ऐड हो गए, क्योंकि मार्केट देखिए चेंज होता रहता है। पहले वो कुछ और भी होता थे लेकिन अब कुछ और आ गया। तो वैसे ही यहाँ पे क्या हो गया कि अड़तालीस दो सौ का लेवल हो गया। अभी देखिए अड़तालीस आठ सौ का भी लेवल हो चुका है, साथ के साथ में आपको मिल जाएगा। तो मैं आपको क्या बोल रहा हूँ, अभी जिस प्रकार का सिचुएशन है यहाँ पे एसएल हंटिंग के लिए आप क्या क्या देख सकते हो, जो मैंने अपने लिए रूल बना रखे हैं। 500 का लेवल जो प्रॉपर राउंड राउंड नंबर होगा आपका थ्री टाइम जीरो रख लीजिए, इसके आगे कोई भी आप नंबर लगाओगे फोर्टी सेवन फोर्टी सिक्स जो भी आपका लगेगा। उसके बाद क्या होगा 200 का लेवल थोड़ा सा इस ऐसे रखते हैं अपना जीरो जीरो, उसके बाद 500, उसके बाद 200 और एक अपना 800। ये चार ऐसे पॉइंट हो चुके हैं करंट टाइम में। 800 अभी तक कंप्लीट नहीं हुआ है, ये धीरे धीरे होना शुरू हो चुका है, जिसके अकॉर्डिंग अब एसएल रेडी होने वाले हैं मार्केट के अंदर। अदरवाइज 200, 500 और 3 टाइम जीरो कहीं ना कहीं ऑलरेडी मार्केट के अंदर काम करना शुरू कर चुके हैं। 800 अभी जस्ट एंट्री होने वाला है, ज़्यादा देर अभी काम नहीं हुआ, मार्केट ने इसके ऊपर शुरू नहीं किया, लेकिन धीरे धीरे मुझे लगता है 2-3 महीने में इसके ऊपर भी अच्छा काम होना शुरू हो जाएगा। तो इसमें क्या होता है, मैं मोस्ट ऑफ द टाइम क्या देखता हूँ कि मार्केट ने देखिए क्या होता है, जैसे मार्केट ने यहाँ से चलना शुरू किया, कंटिन्यू भागता हुआ आ रहा है, मार्केट ने यहाँ पे रेजिस्टेंस लेना शुरू किया, तो अब क्या होता है, जब मार्केट इतना निकल जाता है ना तो बायर यहाँ पे बाय नहीं कर पाता, उसे लगता है मुझे यहाँ पे बाय करना था, मुझे यहाँ पे बाय करना था, यहाँ पे बाय करना था। तो फिर वो यहाँ पे क्या करता है कि बार बार ऐसा देखता है कि 500 के आसपास रेजिस्टेंस ले रहा है, क्योंकि मार्केट करेगा ऐसा, हर बार करता है, मार्केट बार बार ऐसे दिखाएगा कि सेल करना है, सेल करना है, वो यहाँ पे मे भी सेल ना करे, इतना नीचे आ जाएगा कि एक बार तो लगेगा कि मुझे सेल में चला ही जाना चाहिए, और अगर गलती से किसी ने बाय कर रखा है तो उसका मार्केट एसलेट कर देगा। तो एक बार अच्छा सा रिजेक्शन आ जाएगा, जब वो रिजेक्शन आ जाएगा तो क्या हो जाएगा, अगर हम साइकोलॉजी के अकॉर्डिंग डिस्कस करने की कोशिश करें तो मार्केट के अंदर सेलर आ जाएंगे और कहीं ना कहीं बायर को डर लगना शुरू हो जाएगा और अच्छे खासे एसएल क्रिएट हो जाएंगे। एसएल कहाँ पे होंगे, अड़तालीस पाँच सौ के ऊपर, तो यहाँ पे काफ़ी एसएल, एसएल, एसएल क्रिएट हो जाएंगे। उसके बाद मार्केट क्या करेगा, ब्रेकआउट करेगा और इन्हीं सभी के एसएल मार्केट खा जाएगा। इसी बातों को मैं ध्यान रखते हुए मार्केट के अंदर काम करता रहता हूँ। वैसे ही अड़तालीस दो सौ का होगा तो यहाँ पे कोई रेजिस्टेंस लेगा या फिर सपोर्ट लेगा, ऐसा कुछ करना शुरू करेगा। उसके बाद मेरे पास कौन से पॉइंट होते हैं, मार्केट का क्लोजिंग प्राइस, जैसे ये क्लोजिंग प्राइस हो गया, मार्केट का ओपनिंग प्राइस, मार्केट में ओपनिंग प्राइस जब मार्केट जब यहाँ पे 9.15 के ऊपर जब ओपन होगा वो पॉइंट मेरे लिए हो गया, मार्केट का हाई पॉइंट, मार्केट का लोअर पॉइंट, तो ये दो चार पॉइंट मेरे पास और होते हैं जिसके अकॉर्डिंग मैं क्या करता हूँ, एसएल को फाइंड आउट करता हूँ। एसएल को फाइंड आउट करने का बहुत ही आसान मेथड है, मुझे ऐसा लगता है कि मैं देखता हूँ कि जब मार्केट रेजिस्टेंस लेगा तो यहाँ पे क्या होने वाला है कि मार्केट इतने नीचे से ऊपर आने वाला है, बार बार रेजिस्टेंस लेगा तो मेरे लिए क्लियर होगा, मुझे बार बार सोचना नहीं पड़ेगा कि मैं बाय करने वाला हूँ या सेल करने वाला हूँ, मुझे ये पता कि बाय करना है। एंट्री के लिए मैं क्या करता हूँ, फिर थोड़ा सा और नीचे आ जाता हूँ, क्योंकि देखिए काफ़ी टाइम हो गया मुझे trading करते हुए एसएल हंटिंग के अकॉर्डिंग। तो मैं क्या करता हूँ, कैंडल वगैरह का भी ध्यान रखता हूँ कि कैंडल कैसा बना रहा है, कहाँ से मार्केट ने जब एक मिनट का चार्ट बन रहा है तो यहाँ पे कोई अपना सपोर्ट वगैरह तो नहीं बन रहा है। जैसे यहाँ पे क्या होता है, trading यहाँ से यहाँ से तो रेजिस्टेंस ले रहा है, लेकिन नीचे से वो क्या बना रहा है, सपोर्ट बना रहा है। तो जब वो सपोर्ट का ब्रेकडाउन होगा तो वहाँ पर मेरा एंट्री हो जाएगा, उसके बाद मेरा जो भी एसएल होगा सौ से डेढ़ सौ पॉइंट का वो मेरा एसएल हो जाएगा और मेरा जो टारगेट होगा वो ब्रेकआउट करने के लिए मेरा टारगेट हो जाएगा। तो इस प्रकार मैंने अपना trading सेटअप बना रखा है। तो मैं क्या क्या ध्यान रखता हूँ, अगर हम चार्ट में देखें तो जो प्राइस मैंने आपको बताई अड़तालीस पाँच सौ, अड़तालीस दो सौ, अपना फोर्टी एट थाउजेंड और अपना क्या रह गया अड़तालीस आठ सौ, ठीक है। वो अभी अभी शुरू हुआ है, ज़्यादा देर काम नहीं हुआ है, दो तीन महीने से थोड़ा थोड़ा मैंने देखा है कि वो कहीं ना कहीं ऐसा करने की मार्केट वहाँ पे कोशिश करे। ये एक इंपॉर्टेंट लेवल है जहाँ पे दूसरों का साइकोलॉजी मार्केट चेंज करने की अभी के टाइम कोशिश कर, आगे टाइम क्या होने वाला मुझे भी नहीं पता, लेकिन करंट टाइम में मेरे पास चार नंबर है जिसके अकॉर्डिंग साइकोलॉजी चेंज होता हो जाता है। उसके बाद क्या होंगे, higher point, lower point, closing price, opening price, opening candle का हायर लो। तो ऐसे ऐसे मैंने धीरे धीरे जो भी मेरे पॉइंट थे मैंने अपने लिए बना रखे हैं और जो जो मुझे लगता है कि इसके अकॉर्डिंग ये पॉइंट, ये पॉइंट, ये पॉइंट होने के बाद मुझे बाय सेल करना है, उसके अकॉर्डिंग मैं बाय सेल कर लेता हूँ। ऐसा नहीं कि एक बार करता हूँ, हर बार मेरा ऐसा ही होगा। आप कोई भी ट्रेड मुझे उठा के पूछ लेना, ऐसे ही आपको करता हुआ नजर आएगा। आप कोई भी ट्रेड उठा लो, जैसे ये ट्रेड उठा लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे मैंने क्या किया था, मार्केट के अंदर कॉल साइड में काम किया था, तो इसमें मैंने क्या देखा था कि मार्केट में तेज़ी से सेलिंग हुआ है, ठीक है। तो तेज़ी से सेलिंग हुआ है तो क्या होता है कि बायर का जल्दी से हिम्मत नहीं बन पाता कि मैं बाय करूं या ना करूं, क्योंकि मार्केट देखिए पहले से भी गिरावट में आ रहा था, कंटिन्यू गिरता और इतना बड़ा कैंडल मार्केट ने अचानक बना दिया। तो यहाँ पे क्या होता है, काफ़ी क्विकली काम होना शुरू हो जाता है कि मुझे क्या करना है, मुझे क्या करना है। तो मार्केट के अंदर क्या हुआ, अपना अड़तालीस पाँच सौ का यहाँ पे लेवल था, अगर आप ध्यान से नोटिस करोगे यहाँ पे अड़तालीस पाँच सौ का लेवल था। तो जब अड़तालीस पाँच सौ का ब्रेकडाउन किया मार्केट ने, देखिए ये पहले सपोर्ट लेने की कोशिश करा था, अपने कैंडल का सपोर्ट लेने की कोशिश करा था। यहाँ पे हमें कुछ नहीं करना, क्योंकि मुझे पता था कि यहाँ पे अगर मैं काम करूँगा तो मुझे कुछ नहीं मिलेगा। तो आपके लिए जब आपका सेटअप नहीं बनेगा, जब तक आपका सेटअप नहीं बनेगा आप केवल मार्केट को देखोगे देखोगे, जब आपका कंप्लीट हो जाए उसके बाद आप काम करना शुरू करोगे। मार्केट ने क्या किया, अड़तालीस पाँच सौ का ब्रेकडाउन किया और मेरा एग्जैक्ट यहाँ पे सपोर्ट मैंने लगा रखा था। सपोर्ट रेजिस्टेंस कैसे लगाते हैं वो मैंने आपको काफ़ी बार समझाया हुआ है, कोई कमी रहता है तो मुझे बता देना, ठीक है। लेकिन अड़तालीस पाँच सौ का जैसे ही ब्रेकडाउन हुआ, मुझे पता था कि अब कहीं ना कहीं जैसे ही मार्केट ऊपर जाएगा, हमारा तो सपोर्ट ले लिया है, लेकिन जैसे ही ऊपर जाएगा क्या होगा, यहाँ तक पहुंचा अपनी पुट के प्रीमियम। देखिए जब ब्रेकडाउन हो जाता है तो पुट वाले क्या हो जाते हैं, रेडी हो जाते हैं कि अब अब मुझे पुट लेना है, अब मुझे कुछ नहीं देखना, जस्ट पुट लेना है, मार्केट इतना गिर चुका है, पता नहीं और कितना गिरने वाला है, अब तो मुझे पुट लेना है। तो यहाँ पे तो उन्हें महंगे नजर आते हैं प्रीमियम, लेकिन जैसे ही सस्ते होते हैं वो क्या करते हैं, यहाँ पे पुट लेना शुरू करते हैं, यहाँ पे पुट लेना शुरू करते हैं, फिर देखते हैं कि ये रिजेक्शन लेने वाला है, यहाँ पे पुट लेना शुरू करते हैं, फिर से रिजेक्शन आता है तो यहाँ पे पुट लेने की कोशिश करते हैं। तो मैंने किस, क्या समझा कि अड़तालीस पाँच सौ का ब्रेकडाउन हो चुका है, ऊपर से इतना तेजी से सेलिंग आ रहा है तो कहीं ना कहीं मार्केट के अंदर सेलर आए होंगे और इतना तेजी का भी कोई कैंडल नहीं बन रहा, धीरे धीरे करके मार्केट सेलिंग में आने की कोशिश कर रहा है, तो यहाँ पे भी कहीं ना कहीं सेलर मार्केट के अंदर बैठे हुए हैं, तो मैं ट्राई करता हूँ। और यहाँ पे आपको एक एक कैंडल नोटिस करना चाहिए। एक अब देखिए यहाँ पे इस प्रकार के कैंडल बन रहे हैं जिसके नीचे क्या करते हैं, बायर अपना एसएल रखते हैं। ये देखिए कैंडल यहाँ पे एक मिनट के अंदर, तो इसके नीचे एसएल रखते हैं तो उनका एसएल भी मार्केट ने खाली अड़तालीस पाँच सौ के भी नीचे चला गया। तो जैसे ही ऊपर जाना शुरू हुआ तो मुझे लगा कि अब मेरा सेटअप बन चुका है, क्योंकि ये ब्रेकडाउन किया था, ये फेक ब्रेकडाउन था, तो यहाँ पे फेक ब्रेकडाउन हो चुका है, अब ऊपर जाने वाला है। ऊपर जाते सेलर को लगेगा कि मुझे यहाँ पे सेल करना है, यहाँ पे सेल करना है, लेकिन मार्केट क्या करेगा, धीरे धीरे कंटिन्यू करता ऊपर चला जाएगा और मैं यहाँ पे आराम से एसएल हंटिंग के अकॉर्डिंग अपना कॉल साइड का पोजीशन बना लेता हूँ। एग्जैक्ट सपोर्ट क्या हम किया, अड़तालीस पाँच सौ के नीचे काम करते हुए मार्केट जैसे ऊपर जाना शुरू हुआ, हमारा एंट्री बन गया और कंटिन्यू काम करते हुए मार्केट के अंदर अपना प्रॉफिट बन गया। अब दोबारा से देखो, ऐसा नहीं कि एक बार ऐसा होगा, बार बार ऐसा होगा। यहाँ पे मैंने क्या देखा कि फोर्टी एट थाउजेंड का लेवल है और मार्केट ने यहाँ पे क्लोजिंग प्राइस का सपोर्ट ले रखा है, तो मार्केट के अंदर ऐसा नहीं कि नीचे नहीं जा सकता, लेकिन हमने ये समझा था कि यहाँ पे बायर तो मार्केट के अंदर बैठे हैं, लेकिन क्या कर रहा है मार्केट धीरे धीरे एसएल वगैरह क्रिएट करके ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है। बहुत अच्छे से मैंने आपको समझाया था। तो यहाँ पे हम क्विकली काम नहीं करेंगे, अगर ब्रेकडाउन करेगा, देखिए यहाँ पे सेटअप बनने का वेट आपको करना है। अगर आप सेटअप बनने से पहले ही काम करना शुरू कर दोगे तो वहाँ पे प्रॉब्लम हो जाए। तो उसके लिए हमने क्या किया कि एसएल तो यहाँ पे है नहीं, बायर यहाँ पे बैठे हैं तो मे बी मार्केट नीचे आ जाए, सपोर्ट वगैरह लेके बैठा है तो गलती हम कर सकते हैं। तो हमने क्या किया, यहाँ पे वेट क्या किया, अगर नीचे आएगा बायर को टारगेट करेगा तो बहुत लंबा चौड़ा हमें टाइम मिलने वाला, आराम से हम काम कर लेंगे। तो यहाँ पे जहाँ पे जाना चाहता है एक बार मार्केट को जाने दे। जब मार्केट अच्छा खासा ऊपर आ चुका था तब जाकर मुझे समझ में आया कि आसपास अब यहाँ पे 48,000 का लेवल है, जो कि काफ़ी दूर नहीं। आप इस लेवल को एक बार यहाँ पे रख लीजिए तो आपके आपको अंदाजा हो जाए कितना डिस्टेंस की मैं बात कर रहा हूँ। तो यहाँ जाकर हमने शायद कॉल वगैरह का पोजिशन बनाया था कि अब मार्केट में ज़्यादा दूर नहीं है, कॉल वगैरह में जो बैठे थे बाय वगैरह करके बैठे थे वो अच्छे प्रॉफिट में आ चुके हैं, मार्केट ठीक ठाक कैंडल भी बना रहा है, कोई ब्रेकडाउन वगैरह भी नहीं करा। और मार्केट में जिस प्रकार का हमारा थिंकिंग है कि बार बार मार्केट क्या करे, रिजेक्शन करेगा, सेलर को लेकर अभी सेलिंग में जाने वाला, अभी सेलिंग में जाने वाला, और मार्केट क्या करेगा 48,000 का ब्रेकआउट करने के लिए जा सकता है। और मार्केट ने ऐसा करता हुआ कंटिन्यू निकला, लेकिन हमने वेट किया, ऐसे नहीं कि तुरंत मार्केट के अंदर काम किया, अचानक से कैंडल निकला, मार्केट के अंदर बायर को लगा कि बाय करते हैं बाय करते हैं और उनका एसएल खाया, उसके बाद हमने काम किया और अच्छा मोमेंटम हमें देखने को मिल गया। तो ऐसे हमने समझा। और आगे के जाएंगे, ऐसा नहीं कि एक बार ऐसा करेंगे, बार बार ऐसा करेंगे, लेकिन आप क्या करते हो नोट नहीं कर पाते। नोट अगर आप करोगे तो वैसा ही काम होगा। यहाँ पे भी क्या करा था, एग्जैक्टली वैसा ही क्लोजिंग प्राइस का सपोर्ट लेना मार्केट ने शुरू कर दिया था। तो मैंने आपको क्या समझाया, ये एक बात और ऐड हो जाती है कि चार्ट रिपीट मार्केट नहीं करता। एसएल हंटिंग को अगर आप समझना चाहते हो तो मार्केट के अंदर मोस्ट ऑफ the trader क्या करते हैं कि उन्हें चार्ट सिमिलर नजर आ जाए वो काम करना शुरू कर देंगे, ऐसा नहीं होता। एसएल हंटिंग में चार्ट रिपीट नहीं करता, बहुत ही रेयर चांस होते हैं। अगर आप 10 चार्ट देखोगे तो आपको हो सकता है दो ही चार्ट आपको रिपीट मिलेंगे, 8 ऐसे चार्ट होंगे जहां पे चार्ट रिपीट नहीं होगा। तो मुझे लगा कि यहाँ पे मुझे बाय तो करना है क्योंकि मार्केट कंटिन्यू ऊपर जा रहा है, डायरेक्ट एसएल वगैरह अवेलेबल नहीं, लेकिन मार्केट क्या कर रहा है धीरे धीरे एसएल वगैरह क्रिएट कर रहा है। तो मैंने ऑलरेडी जो साइकोलॉजी यूज किया था, यहाँ पे जो साइकोलॉजी यूज करके मैं बैठा था कि चार्ट तो रिपीट नहीं करेगा, मे बी मार्केट थोड़ा बहुत नीचे आ जाए, लेकिन हाँ कहीं ना कहीं ऊपर जा सकता है, तो मैं उसके अकॉर्डिंग ट्रेड लेता हूँ, मार्केट ऊपर जा भी रहा है तो मैं हम मार्केट के साथ ही चलेंगे। इस प्रकार मैंने अपना सेटअप रेडी बना रखा था ऐसे लैंडिंग के लिए। मार्केट जैसे ही नीचे आया, ठीक ठाक मार्केट के अंदर जो सेलर वगैरह आने थे वो बैठ गए थे। तो मैंने क्या प्लान बनाया कि छोटा मोटा ब्रेकडाउन होगा तो मेरा लॉस वगैरह नजर आ सकता है, अदरवाइज मार्केट के अंदर nifty के अंदर भी काफ़ी तेजी से सेलिंग आ चुका था और bank nifty के अंदर भी अच्छे सेलर इकट्ठा हो चुके थे। और मेरा ये प्लान था कि अड़तालीस पाँच सौ का मार्केट ब्रेकआउट कर सकता है, मैंने कॉल का पोजिशन बनाया, लेकिन मार्केट ने ऐसा काम नहीं किया। मार्केट ने एक बार सपोर्ट लिया, दो बार सपोर्ट लिया, तीन बार सपोर्ट लिया, बार बार यहाँ पे बाहर आने की कोशिश किया और एक बार जब ब्रेकडाउन हुआ तो काफ़ी तेज़ी से सेलिंग मार्केट निकल गया। तो ऐसा नहीं कि जब आप सेटअप बनाओगे तो आपका लॉस होना बंद हो जाएगा, होगा ही नहीं, अब तो मेरा लॉस होना बंद हो जाए, ऐसा नहीं होता। लॉस होता है, लेकिन क्या होगा कि आपको पता होगा कि आपने क्या गलती किया और आपका बार बार trading नहीं होगा। और जब आपको ट्रेड करना होगा तो पता होगा कि मुझे कैसा ट्रेड करना है, तो आपका एग्जीक्यूशन फास्ट होगा। तो इससे क्या होता है, आपको बेनिफिट मिलता है। तो इसीलिए मैं चाहता हूँ कि आप trading सेटअप बनाओ। और पीछे जाएंगे, कहीं पर भी जाकर देख लो, इन नंबर के अकॉर्डिंग, क्लोजिंग प्राइस के अकॉर्डिंग, हायर लोअर पॉइंट के अकॉर्डिंग मेरे सेटअप और मेरी ट्रेड ऐसे ही बनते आपको देखने को मिलेंगे।
यहाँ पे देख लीजिए एक इंपॉर्टेंट और हमारे लिए पॉइंट आ चुका है। यहाँ पे देखिए मार्केट ने क्या किया था, क्लोजिंग प्राइस का बार बार सपोर्ट ले रहा था। अब आप ये ट्रेड बहुत ध्यान से समझिए, मार्केट ने क्या किया था, कंटिन्यू सेलिंग मार्केट के अंदर आया था। तो आपको ये नहीं लगता कि बायर को डर लगेगा? डेफिनेटली लग सकता है, लेकिन क्या होता है जब क्लोजिंग प्राइस होता है ना पास, तो बायर भर भर के पैसा लगाते हैं मार्केट के अंदर कि आ जाओ मुझे तो आज के दिन कंप्लीट बाय करना है। मे भी वो यहाँ पे बाय ना करे, लेकिन जैसे ऊपर जाता है आराम से बाय करते हैं, कैंडल देखते हैं फिर से बाय करते हैं, कैंडल देखकर फिर से बाय करते हैं, और फिर मार्केट के अंदर जो एक्चुअल में काम होना होता है वो होता है। तो मैंने यहाँ पे क्या समझा था कि मार्केट के अंदर काफ़ी तेज़ी से हमें सेलिंग देखने को मिला है। तो जो सेल वगैरह करके बैठे हैं वो अच्छे प्रॉफिट बैठे हैं, इनको तो हाथ लगाने का बात बनता नहीं है। दूसरा, मार्केट के अंदर ओपन होते कंटिन्यू सेलिंग आ गया और अपने क्लोजिंग प्राइस के आसपास से सपोर्ट लेने की कोशिश करा है। तो मैंने यहाँ पे क्या किया था, पुट साइड का ट्रेड बना लिया था। हालांकि मुझे थोड़ा लॉस देखना पड़ा मार्केट के अंदर। क्यों देखना पड़ा, वो भी मेरी ही गलती थी। वो गलती इस प्रकार थी कि मार्केट के अंदर तेजी का कैंडल बन गया था, तो थोड़े बायर अचानक से हाथ नहीं लगाते, उन्हें थोड़ा मौका मिलता है कि मैं ऊपर जा रहा हूँ आ जाओ आप, तब जाकर वो काम करना शुरू करते हैं। तो जब उन्होंने काम करना शुरू किया तो थोड़ा बहुत हमें लॉस नजर आया। हालांकि रिट्रेसमेंट मैं भी देख रहा था कि हो सकता है रिट्रेसमेंट थोड़ा बहुत हो जाएगा, लेकिन मुझे ये पता था कि बड़ा लॉस हमें नहीं होने वाला, छोटा मोटा रिट्रेसमेंट होगा तो हो जाएगा। उसके बाद मार्केट ने क्या किया, अड़तालीस दो सौ का ब्रेकआउट तक मार्केट ने काम किया, तो क्योंकि सेलर को तो मार्केट हाथ लगाने वाला था नहीं, उसने क्लोजिंग प्राइस का सपोर्ट लिया, अड़तालीस दो सौ का छोटा सा ब्रेकआउट किया, तो अच्छे अच्छे बायर यहाँ पे आ गए। और जब बायर वगैरह बैठने शुरू किए तो मार्केट ने क्या किया, ब्रेकडाउन वगैरह में कन्वर्ट हो गया। क्योंकि मेरे लिए पॉइंट क्लियर है कि मेरा सेटअप कैसे काम करेगा, जहाँ पे दूसरे लोग बाय करेंगे वहाँ पे एसएल हंटिंग उसके अपोजिट ही काम करेगा। अगर दूसरे लोग क्लोजिंग प्राइस को देखकर बाय करने वाले हैं तो मुझे वहाँ पे सेलिंग का ही ट्रेड बनाना है। उसके बाद जस्ट मुझे कैंडल देखना है और जो मार्केट ऑलरेडी सपोर्ट रेजिस्टेंस बना के बैठा है कोई आसपास तो उसको देखना है, कोई नंबर आसपास है तो मुझे उसको देखना है। अगर वो मेरे लिए कंप्लीट है तो मैं मार्केट के अंदर काम कर सकता हूँ। अब देखिए ज़्यादा से ज़्यादा क्या हो सकता था, जब मार्केट ऊपर आ रहा था तो अड़तालीस दो सौ का ब्रेकआउट करता तो मेरा एक बहुत ही अच्छा ट्रेड बनता, लेकिन तब तक मैंने वेट नहीं किया, वो मेरी गलती है क्योंकि मैं कभी कभी सेटअप को इग्नोर कर देता हूँ, अच्छा प्रॉफिट में चल रहा होता हूँ तो मैं सोचता हूँ कि चलो मैं अपनी तरफ से ले लेता हूँ। लेकिन जब आप शुरुआत में काम करो तो प्रॉपर डिसिप्लिन के साथ आपको काम करना पड़ता है। थोड़ा आगे बढ़ जाते हो तो उसमें क्या होता है, आपको समझ में आ जाता है कि आज के दिन ये कैंडल इतना बना है, तो इतना तो आपको एक्सपीरियंस हो जाता है कि मैं यहाँ पे काम कर सकता हूँ। वो अपने लिए ढील रखना है, वो आपको कितना भी रख सकते हो, वो उसमें कोई दिक्कत नहीं है, वो अपनी अपनी ढील ढील होती है, ठीक है। तो मेरे लिए यहाँ पे काम करना मुझे ज़्यादा तकलीफ नहीं लग रहा था, छोटा मोटा मुझे पता था कि लॉस अगर नज़र भी आएगा तो मार्केट के अंदर कहीं ना कहीं दोबारा से सेलिंग आ ही जाएगा। उसके बाद देखिए ये जो कैंडल बना है, ये जो कैंडल बना है, ये क्यों बन रहे हैं मार्केट के अंदर? देखिए सबसे पहला एसएल कहाँ पे रखा हुआ, इस जो अपना ये जो अपना लोअर पॉइंट था इसके नीचे एसएल बना था, एक कैंडल काफ़ी बड़ा मार्केट के अंदर बना। यहाँ पे क्या होंगे, एसएल हिट हो गए। उसके बाद देखिए जब लोअर पॉइंट क्लोजिंग प्राइस को क्रॉस किया था तो यहाँ पर जो बायर थे, यहाँ पे जो बायर थे, जो बड़े से बड़ा अभी एसएल रखते हैं ना, वो इसके नीचे, इससे ज़्यादा उनका एसएल नहीं होगा, चाहे उसने पुट राइट कर रखा होगा, चाहे उसने कॉल बाय कर रखा होगा, सभी के एसएल इसके नीचे नीचे होते हैं। तो जब मार्केट ने ये लोअर पॉइंट क्रॉस किया तो देखिए कितना बड़ा कैंडल मार्केट ने बनाया। तो ये कोई बाइंग सेलिंग ऐसे आपको समझना है, तो कहीं ना कहीं मार्केट ने तुरंत एसएल सभी के हिट कर दिए। तो जब एसएल हिट होते तो अच्छा मोमेंटम आता है और अपने प्रीमियम भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो जब अच्छे अच्छे खासे प्रीमियम बढ़ चुके थे तब जाकर हमने टारगेट वगैरह बुकिंग करना मार्केट के अंदर शुरू कर दिया। तो इस प्रकार हमने ये काम किया। तो देखिए हमने क्या समझा कि मार्केट के अंदर या तो हमने कोई प्राइस देखा है अड़तालीस दो सौ, अड़तालीस पाँच सौ या इस प्रकार के लेवल देखे हैं, या फिर हमने क्या देखा है क्लोजिंग प्राइस देखा है, या फिर कोई हायर पॉइंट लोअर पॉइंट, इस प्रकार के सेटअप मैंने बना रखे हैं जो मेरे लिए काम आते हैं। क्या आपके लिए ज़रूरी है कि एसएल हंटिंग से ही पैसा बन सकता है? ऐसा नहीं है। अगर आप सपोर्ट रेजिस्टेंस सीखना चाहते हो, आप इंडिकेटर सीखना चाहते हो, मैं कहता हूं कि जो आपको समझ में आए, जिससे आपका पैसा बन जाए, वही आपको समझना है। एसएल हंटिंग ठीक है कि अच्छा है, मार्केट के अंदर आप सीखोगे तो आपको ये पता होगा कि मार्केट काम कैसे कर रहा है, लेकिन सबसे जो ज़्यादा ज़रूरी है, पहले मार्केट के अंदर जो समझ में आ रहा है उसके ऊपर काम करो, आपका पैसा बन रहा है, आपको मार्केट बाद में धीरे धीरे समझ में आना शुरू हो जाएगा। जब इनकम होता है तो समझ में भी ज़्यादा आता है मार्केट, जब इनकम नहीं होता तो समझ में नहीं आता। तो आपको ये भी समझना है कि अगर आपको एसएल हंटिंग नहीं आ रहा है समझ में तो थोड़ा बहुत पहले आप काम करना सीख लो, अपने इंडिकेटर के बना लो, सपोर्ट रेजिस्टेंस के बना लो, ये प्राइस लेवल तो आप समझ ही सकते हो कैसे मार्केट रेजिस्टेंस लेके बढ़ता है। अगर वो भी समझ में नहीं आ रहा है तो जो भी आपको समझ में आ रहा है, कैंडल स्टिक समझ में आ रहा है, मॉर्निंग स्टार समझ में आ रहा है, अपना जो स्ट्रक्चर होते हैं हेड एंड शोल्डर पैटर्न होते हैं, अपना मैं काफ़ी बार आपको समझाता रहता हूँ। ऐसा नहीं कि मैं केवल ऐसे हंटिंग के बारे में आपको बोलता हूँ, आपको जो सपोर्ट रेजिस्टेंस के साथ साथ हेड एंड शोल्डर पैटर्न होते हैं, जो कप वगैरह होते हैं, उनको आप सीख लो, वो भी काम होते हैं, उनमें भी एक साइकोलॉजी जुड़ा रहता है, उसको साइकोलॉजी का अगर आपने समझ लिया तो पैटर्न भी बहुत अच्छे से काम करते हैं। तो इस प्रकार आप देख सकते हो। और पीछे चले जाएंगे, ऐसा क्या है इसमें, मंडे के दिन आप देख लीजिए, यहाँ पे भी एग्जैक्टली वैसा ही काम किया था। मार्केट के अंदर क्या हुआ था, क्लोजिंग प्राइस का रेजिस्टेंस एक बार लिया था, लेकिन क्विकली काम करने की आवश्यकता नहीं, कहीं पे भी हम गलत हो सकते हैं, मार्केट के अंदर प्रॉब्लम हो सकता है। फिर मार्केट ने क्या किया, अड़तालीस दो सौ का भी रेजिस्टेंस ले लिया। मार्केट ने क्या किया था, छोटा सा गैप डाउन दिया था, उसके बाद क्लोजिंग प्राइस का रेजिस्टेंस ले लिया, अड़तालीस दो सौ का रेजिस्टेंस लेने की कोशिश करा है। तो अब तो हमारे पास क्लियर हो जाना चाहिए कि कहीं ना कहीं इस वजह से सेलर यहाँ पे इकट्ठा हो गए होंगे। फिर अड़तालीस दो सौ अगर रेजिस्टेंस ले रहा है तो यहाँ पे सेलर इकट्ठा हो गए होंगे। तो मैंने यहाँ पे क्या किया, आराम से एक सेटअप बना और मेरा एक पॉइंट दो पॉइंट क्लियर हो चुके थे। तो मैंने यहाँ पे क्या किया, मार्केट के अंदर कॉल साइड में काम किया, कॉल साइड में काम किया तो मैंने अच्छा अच्छा बेनिफिट मार्केट के अंदर उठाया। तो इस प्रकार मार्केट के अंदर मैंने क्या किया, एक बहुत अच्छा ट्रेड मुझे मिल पाया। तो ट्रेड मिलना ना मिलना इसी बात के ऊपर डिपेंड रहता है कि आप trading सेटअप कैसे बना के बैठे हो। कुछ ऐसे सेटअप होते हैं जो हो सकता है एक महीने में कम से कम दस ही बार बने, कुछ ऐसे सेटअप होते हैं जो अपना एवरीडे काम कर सकते हो। तो एसएल हंटिंग के जो सेटअप होते हैं उसमें आपको एवरीडे एसएल फाइंड आउट करके आप काम कर सकते हो। तो उसमें मैं जो मेजरली काम कर रहा हूँ अभी करंट टाइम में, वो मेरे लेवल के ऊपर, हाई और लोअर पॉइंट के ऊपर, मार्केट ने फर्स्ट कैंडल कैसा बनाया उसके ऊपर, इन दो चार बातों को मैंने ऐड कर रखा है और जो बातें मैं आपको मैं बार बार बोलता रहता हूँ। देखिए कहीं पर भी कुछ भी हो सकता है मार्केट के अंदर, इतना बड़ा मार्केट है, नीचे भी जा सकता है ऊपर भी जा सकता है, लेकिन जो हाईएस्ट प्रोबेबिलिटी होती है और जो मुझे लगता है कि इस सेटअप के अकॉर्डिंग ये ट्रेड बनेगा, वो मैं ट्रेड लेके बैठ जाता हूँ। फिर मेरा काम अकेला ये रहता है कि प्रॉफिट कहाँ पे बुक करना है, लॉस कहाँ पे बुकिंग करना है। टारगेट बड़ा वगैरह इसलिए मैं कर पाता हूँ क्योंकि मैं प्रॉफिट अच्छा कर लेता हूँ मार्केट के अंदर, तो ये आसान होता है। मे भी आप ऐसा ना कर पाओ, तो मेरा ये सजेशन पहले रहेगा कि पहले प्रॉफिट बुकिंग करना सीखो और अपना एक पर्टिकुलर एसएल रख लो मार्केट के अंदर। हो सकता है आपकी एक्यूरेसी थोड़ा बहुत कम या ज़्यादा हो सकती है, हो सकता है आप प्रॉपर अच्छे से सीख ना पाओ एसएल हंटिंग को, लेकिन जैसे जैसे आप काम करते जाओ, जैसे जैसे आपका कॉन्फिडेंस बढ़ता जाएगा, वैसे वैसे आपकी trading में सुधार आता जाएगा। एक्यूरेसी से trading का कोई भी लेना देना नहीं है। आपका एक्यूरेसी थोड़ा बहुत कम या ज़्यादा हो सकता है, आपको रिस्क रिवार्ड के ऊपर फोकस करना चाहिए। रिस्क रिवार्ड के ऊपर अगर आप फोकस नहीं कर रहे हो तो आपको एक्यूरेसी के ऊपर फोकस करना चाहिए। एक चीज़ को तो आपको फॉलो करना होगा और फिर आपको trading setup आपकी हेल्प करेगा। ओवर trading से अपने आप को दूर रखिए, कैपिटल बचना शुरू हो जाएगा और trading setup अपना बना लीजिए। आप एसएल हंटिंग का बना सकते हो, आप कोई स्ट्रक्चर का बना सकते हो, आप प्राइस लेवल का बना सकते हो, आप कैंडल स्टिक का बना सकते हो, किसी भी प्रकार का बना सकते हो, इंडिकेटर का बना सकते हो, जो आपको अच्छा लगे, जो आपको समझ में आए। मेरा जो सबसे काम पहले होता है एक ट्रेडर को ये समझाना कि trading setup तो बनाए वो कम से कम, अगर वो रूल बनाएगा तो काम बनेगा, रूल नहीं बनाएगा तो फिर वो आगे कैसे चलेगा, मुझे ये बताइए। कैपिटल को बचाना है, प्रॉफिट अगर बनाना है तो trading setup आपको बनाना पड़ेगा। आज के लिए इतना ही, बहुत अच्छे से आपको ये समझना है। धन्यवाद।